हालो फ्रेंज आज हम फोटोशॉप CS5 में ग्रिडेंट एंड पेंट बकेट टूल सीखेंगे सबसे पहले फाइल पे क्लिक कीजिए न्यू पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे पेज को नेम देके सेव कीजिए जैसे हम यहाँ पे नेम दे रहे हैं अभी page की size आपको जो रखनी है आप select कीजिए जैसे हमने यहाँ से page की size select की ok दिया अब देख सकते हूं यहाँ आपको blank page मिल गया है अभी हम toolbox में से gradient tool लेंगे gradient tool पे click करते हैं उपर property bar में आपको different different color effects दी हुई है आपको जो भी color effects apply करनी है आप color select करके apply कीजिए आप देख सकते हो यहाँ पर आपको different color effects दी हुई है हम उसको apply कर रहे हैं आपको जो भी पसंद है आप उसको apply कर सकते हो उसके बाद आपको patterns दी हुई है कि आपने जो color effects select के उसको different patterns में आपको apply करना है तो यहाँ पे आपको five patterns दिये हैं आपको जो भी pattern में आपको apply करना है आप apply कर सकते हो सीधा ही अगर आपको gradient खुद बनाना है तो gradient panel में एक click कीजिए आपके सामने इस तरह का एक box खुल जाएगा अगर आपको यहाँ से arrow remove करने है तो down की side drag कर दोगे तो निकल जाएगा अगर आपको colors change करने हैं आप left right move करके आप change कर सकते हो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम जैसे move कर रहे हैं वहाँ से color change हो रहा है अगर आपको कोई arrow add करना है single click करिए arrow add हो जाएगा उस पे double click करके color plate खुल जाएगी आपको जो भी color select करना है आप color select कर सकते हो यहाँ पे हमने जो pattern बनाई है ओके दो आप देख सकते हो यहाँ पे वो pattern आ गई है आपको वो pattern apply करनी है तो आप apply कर सकते हो सीधा ही आपको जिस तरह से जिस style में चाहिए उस style में है अभी हम next tool सिखेंगे paint bucket उसके लिए file पे click करेंगे new पे click करेंगे नया page लेंगे यहाँ से आपको नया page को जो भी name देना है name देजिए ओके देजिए आप देख सकते हो यहाँ पे नया page आ गया है अभी हम select करेंगे paint bucket tool यहाँ पे आपको दो options दिए है foreground and pattern हम foreground select करेंगे यहाँ पे आपको bottom में color box में colors दिए हुए हैं आप उसपे click करोगे different different colors दिए हुए है color pickle box है आपको जो भी color select करना है select करके ok दीजे अभी आप color feel किजे आप देख सकते हो color feel हो गया अगर आपको color change करना है again color picker box खोलिए जो भी color select करना है करिए यह हो गया foreground अभी next हम select करेंगे pattern pattern में आपको यहाँ पे different different patterns दी हुई है आपको जो भी pattern select करना है select कीजे और apply कीजे आप देख सकते हो यहाँ पे pattern apply हो गई है अगर आपको pattern change करनी है तो control alter z देना रहेगा और उसके बाद नई pattern select करके apply करना रहेगा इस तरह से apply होगी Thank you